नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी का हमारे इस यूटूब चैनल में जी हाँ आई आज हम सभी जानते हैं वजन को कम करने के लिए बहुत ही आसान सी हो में ड्रेमेडीज के बारे में क्यूंकि आज कल सबसे ज़्यादा जो समस्या है वो लोगों की यहीं है कि उनका आपका वजन बढ़ जाए तो आप पहला कंट्रोल कीजिए कि जितने भी फास्ट फूड आप खाते हों उन पर रोक लगा दीजिए जी हाँ लेकिन आज हमें खास और शदी के बारे में बता रहे हैं क्योंकि आप सभी जानते हैं कि एकसर साइज करना और इसके साथ साथ आ सूजी में बहुत गुण होते हैं सूजी से बने पकवान अगर आपको बहुत पसंद है तो आपके लिए ये जानकारी बहुत ही महतोपूनश सिध्ध होने वाली है इसे नियमित रूप से जो लोग सेवन करते हैं वो बिमारियों से भी बचे रहते हैं हमारे घर के किचन मे कई ऐसी चीजे मौझूध होती हैं जो सेहत और स्वाद दोनों का बहतरीन कॉम्बो होती हैं इसी में से एक है सूजी जिसका हल वाहर किसी को पसंद होता है सूजी के स्वाद से तो हम सभी वाकिफ हैं लेकिन क्या आप जानते हैं कि इसमें महजूद विटामिन और मिनरल्म से막त के लिए बहुत फाइदे मंदा हें जी हां यह डाइबितेज के रोग्यों के लिए भी 11 सुजी का क्लाइसμεंड। इंडेक्स बहुत कम होता है इसी वजह से दाइबितेज के रोग्यों के लिए एक अच्छे आहार के रूप में जानी जाती है लेकिन इसका सेवन कैसे करना है आपको सुगर के साथ नहीं करना है यानि कि हल्वा नहीं बनाना है आपको इसका इस्तेमाल आपको करना है उपमा बना करके जी हाँ नमकीन खाना है आपको आपके लिए फायदे मंद होगी इसके अलावा अगर आप अपना वजन कंट्रोल करने की कोशिश कर रहे हैं तो सूजी को अपनी डाइट में शामिल कीजिए और वो भी उपमा के रूप में इसमें धेर सारा फाइबर होता है जो पाचन तंत्र को सुचारू रखने में मदद करता है जिससे की अन्य अन्य धंग से जिन का भी वजन बढ़ता हो वो कंट्रोल हो जाता है बोडी में एनरजी बनाए रखने के लिए विटामीन, खनीज और अन्य पोशक्ततों की जरूरत ह होती है और यह सब सुजी में भरपूर मात्रा में मौजूद होते हैं यह दिल और गुर्दे की कारे शमता को बढ़ाने का कारे करता है इसके साथ ही यह मांस पेशियों को सुचारू रूप से कारे करने में भी मदद करती है सुजी में आयरन की मात्रा भरपूर होती है और खाने से एनेमिया जैसे रोग होने की संभावना नहीं रहती है और अगर आप इस रोग के शिकार हैं तो इसे खाने से खून की कमी पूरी हो जाती है इसलिए आप सुजी के सेवन से अपने आपको स्वस्थ रख सकते हैं सुजी में फैट और कोलेस्टरोल बिल्कुल भी नही होता है इसलिए यह उन लोगों के लिए अच्छी है जिनका कोलेस्टरोल बह जाता है जिहां दोस्तों तो यह थी आज की जानकारी आप सभी के लिए वजन कंट्रोल करने से रिलेटेड और सुजी के फायदों से रिलेटेड अगले एपिसोड में आप सभी के साथ नमस्कार दोस्तों